अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे Exercise 18.6 क्वेश्चन नंबर 1 और 2, दोनों पूरी एक्सरसाइज करेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, पिछली जो हमने एक्सरसाइज की थी ना वो थोड़ा डिफरेंट मेथड था, ये थोड़ा डिफरेंट है। यहाँ पे आपको के मेथड अप्लाई करना है। के मेथड की एक जनरल फॉर्म बताती हूँ, फिर मैं इस क्वेश्चन के हिसाब से बताऊंगी। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आपने ये रेशोज पढ़े थे, ठीक है, ये रेशोज पढ़े, इस ratio को आपने इस फॉर्म में लिखते थे, हर बार लिखते थे ना आप लोग। इसको आपने बराबर सपोज कर लेना है के के। अगर ये के के बराबर है तो आप इसको इस तरह लिख सकते हैं मैथ के रूल के अकॉर्डिंग कि A upon B is equal to K, इस तरह C ratio D is equal to K, सही है। तो आपके पास वैल्यू बन जाएंगी A is equal to B के और C is equal to D के। अब आपको इस क्वेश्चन के हिसाब से वैल्यू बनानी है। इस क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है ये इसी तरह की वैल्यू ना, ए और बी की या जो भी आपको वेरिएबल दिया हुआ है उसकी वैल्यू आपको जो है बनानी है। इस क्वेश्चन में जो है क्वेश्चन नंबर 1 में आपको वैल्यूज दी हुई है P ratio Q is equal to R ratio S. इसी तरह इस फॉर्म में आपने इसको कन्वर्ट करना है, ठीक है स्टूडेंट्स। और फिर आपने क्या करना है, पहले आप वीडियो को आगे तक देखिएगा please. P upon Q is equal to K और R, R ratio S is equal to K, तो फिर आपकी वैल्यू बनेगी P is equal to Q K, सही, बहुत सिंपल सी वैल्यू, और R is equal to S K, ठीक है। सिंपल सी ये वैल्यूज बननी है और जो ये वैल्यूज आप निकालेंगे ना इसको इसके चारों पार्ट में अप्लाई करना है। चारों पार्ट जानते हैं ना कौन से सवाल, बुक पेज नंबर खोल लीजिएगा आप। चलें स्टूडेंट्स वन बाय वन अप्लाई करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन आपके सामने ये है, आपने करना क्या है कि बस आप चाहे तो L H S R H S अलग अलग कर लें, लेकिन आपको दोनों साइड का आंसर जो है वो सेम लाना है। अच्छा, मैं साथ साथ करूंगी, ओके। चलिए स्टार्ट करते हैं। पी की वैल्यू हमारे पास क्या है, क्यू के। मैंने यहाँ पर क्यू के मेंशन कर दिया और क्यू की कोई वैल्यू हमें नहीं दी हुई, पी और आर की है, सही है। क्यू आप ऐसे ही लिखते हैं एज इट इज। इस तरह 8 और पी, फिर पी की वैल्यू है क्यू के, तो आप क्यू के लिखते हैं और यहाँ पर क्यू की वैल्यू नहीं है। इसी तरह आर की वैल्यू हमारे पास एस के, एस के मेंशन कर दें, ठीक है। और यहाँ पर भी आर की वैल्यू हमारे पास एस के, बाकी सब वैल्यूज ऐसे ही लिखते हैं। अब इन दोनों में कॉमन है आपके पास क्यू, तो आप ऐसा करें क्यू कॉमन ले लें तो आपके पास बचेगा एट के माइनस थ्री, ओके। और यहाँ पर क्या कॉमन है आपके पास, यहाँ पर भी आपके पास क्यू कॉमन है तो आपके पास बचेगा एट के प्लस थ्री। यहाँ पर कॉमन आ रहा है एस, यहाँ पे बच रहा एट के माइनस थ्री, सेम सेम लाना, देखिए सेम सेम वैल्यूज आ रही हैं। एस कॉमन है एट के प्लस थ्री, सॉल्यूशन हो गया। एस से एस कैंसिल, क्यू से क्यू कैंसिल। अब ये फर्दर सिंप्लीफाई नहीं हो रहा है तो बस आप इसको एज इट इज कॉपी करेंगे, और ये आपका आ गया आंसर। सही है, इजी क्वेश्चन है। आगे के क्वेश्चन इससे भी ज्यादा आसान है। चलें अच्छा थोड़े चेंज हैं लेकिन हैं आसान। ओके, एल एच एस और R H S proved same आई है और हेंस प्रूफ्ड। ठीक है, ये हो गया हमारे पास। ये हमारे पास क्या हो गया, क्वेश्चन नंबर 1। अब हम करेंगे बाकी के क्वेश्चंस, पूरी एक्सरसाइज के क्वेश्चन इंशाल्लाह सॉल्व करेंगे। चलें क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ चलते हैं। चले करते हैं अब क्वेश्चन नंबर 2। ये P की P is equal to K की के क्यू हम निकाल चुके हैं स्टार्ट में वीडियो के, और R is equal to K S भी कैसे निकाला है बिल्कुल स्टार्ट में आप वीडियो के देख सकते हो। अब क्या करना है, क्वेश्चन में अप्लाई करना है। मैंने पहले ले ली लेफ्ट हैंड साइड, सही है। अब लेफ्ट हैंड साइड लेने के बाद मैं इसे सॉल्व करना शुरू करूंगी। कैसे, वैल्यू पुट करके। P की वैल्यू दी हुई है के, उस पर क्यूब लगा हुआ है तो हम दोनों पे क्यूब अप्लाई कर देंगे, के क्यूब और क्यू क्यूब, सही है। और आर की वैल्यू दी हुई के एस, तो के क्यूब और एस क्यूब, क्यूब क्यों अप्लाई किया, क्यों क्यूब लगा हुआ है इस पर। आप चाहे तो एक स्टेप एक्स्ट्रा बढ़ाकर कर सकते हैं, पहले क्यूब दिखा सकते हैं। अच्छा, क्यू की वैल्यू पे क्यूब है नहीं है, ऐसे ही रहेगा, और एस क्यूब भी ऐसे ही रहेगा। अब इन दोनों में कहीं कुछ कॉमन निकल रहा है, बिल्कुल कॉमन निकल रहा है, हमें तो इस तरह का आंसर लाना है ना। तो क्या होगा, के क्यूब कॉमन निकल रहा है, यहाँ बचा क्यू क्यूब और यहाँ पे कॉमन के क्यूब गया तो एस क्यूब बचा। ठीक है, कॉमन कैसे निकालते हैं इसके लिए भी एक वीडियो है, आप चेक कर सकते हैं, एक्सरसाइज 4.1। ओके, अब ये क्यू क्यूब और एस क्यूब ऐसे ही है। ओके, इस पर ब्रैकेट मेंशन करें ना करें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब ये पूरी की पूरी वैल्यू जो हो रही है कैंसिल हो रही है, और ये याद रखिएगा इस पर क्यूब रूट था, कौन सा रूट था, क्यूब रूट। तो आपको पता है कि के की पावर 3 है, तो क्यूब रूट का मतलब होता है इस तरह की पावर, जब किसी पे कोई क्यूब कुछ नहीं होता तो वन अपॉन वन हाफ होती है पावर, अभी 1/3 होगी, तो 3 से 3 कैंसिल हो गया, ये हमारे आ गए एल एच एस। अब आर एच एस की अगर बात करें तो आर एच एस में क्या करना है, इस आर एच एस तो बहुत सिंपल सा है, लेकिन करके देख लेते हैं कि आर एच एस में करना क्या है। क्या करना है आर एच एस में, पी और क्यू लिखा और पी की वैल्यू है सिर्फ के क्यू, ओके, और नीचे तो क्यू ही है, तो क्यू से क्यू कैंसिल और ये आपका के आंसर आ गया। तो हुआ ये कि एल एच एस और आर एच एस आपकी आ गई बराबर, क्या आया, के इज इक्वल टू के, ठीक है, प्रूफ्ड। क्वेश्चन हो गया आपका प्रूफ। बहुत सिंपल से क्वेश्चन था। इसी तरह की पूरी एक्सरसाइज बहुत सिंपल है, बस हमें वैल्यूज पुट करनी है के मेथड से और सॉल्व करना है। इसको प्रूफ करने का एक तरीका और भी है, वो ये है कि आप देखेंगे P is equal to K Q है ना, तो आप ना के की वैल्यू निकाल लें, मतलब P और Q इस तरह ही रख के K ले लें, तो ये साबित होगा भाई K जो यहाँ आया है ना इसकी जगह पी क्यू रख देंगे, तो पी क्यू और पी क्यू बराबर, तो ये साइड सॉल्व करने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। वैसे ये तरीका भी सही है।
चलें स्टूडेंट्स अब क्वेश्चन नंबर थ्री करते हैं। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन बहुत इजी है, अगर हम इसे करने की कोशिश करेंगे तो बहुत आसानी से हो जाएगा। अच्छा, ये वैल्यू मैं हर बार लिखती जा रही हूँ जो हमने स्टार्ट में ही निकाल दी थी। पी की वैल्यू के क्यू और आर की वैल्यू के एस। अब सॉल्व करना शुरू करते हैं। सॉल्व कैसे करेंगे? हमने करना ये है कि पहले तो ये जो फॉर्म है ना, इस फॉर्म को हम सिंपल करें। कैसे करते हैं हम लोग? P square plus Q square और इस तरह का फ्रैक्शन बनाएंगे और फिर लिखेंगे P cube P plus Q, okay, P is equal to, इसी तरह R square plus S square और यही fraction R cube plus R plus S. फिर आपको पता है ये डिवीजन का साइन है, ये साइन डिवीजन का है, तो इसको आप मल्टीप्लाई के साइन में कन्वर्ट करेंगे ताकि जो मल्टीपल फ्रैक्शन आ रहे हैं इस तरह नहीं आएंगे। कैसे करेंगे मल्टीप्लाई के साइन में कन्वर्ट? डिवाइड का साइन है, आप मल्टीप्लाई लगाएंगे। पहले चलें डिवाइड का साइन लगाते हैं, स्टेप करते हैं, ऐसे ही लिख दिया मैंने, ठीक है, ओके। फिर हम इधर भी यही करेंगे, डिवीजन की फॉर्म में लिखेंगे, सही है, ओके। अब इस तरह लिख दिया हमने इस फॉर्म में, ठीक है। फिर हम ना मल्टीप्लाई का साइन लगाएंगे। मल्टीप्लाई का साइन क्या है एक्चुअली? मल्टीप्लाई का साइन जब हम लगाते हैं तो वैल्यू को, बाद वाली वैल्यू को रेसिप्रोकल कर देते हैं, तो फिर हमें इस वैल्यू को रेसिप्रोकल करना होगा। इस तरह यहाँ भी यही करेंगे, ओके। और ये रेसिप्रोकल हो गई हमारी वैल्यू, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन हुआ है अभी तक। अब उसके बाद अभी इसे और सिंप्लीफाई करें ना आप लोग, कैसे करेंगे भाई? मल्टीप्लाई हो रहा है ना ऊपर वाली वैल्यू, तो मल्टीप्लाई करें। पी स्क्वायर को पहले इन दोनों से मल्टीप्लाई करें, ब्रैकेट लगा देती हूँ मैं। अब पी स्क्वायर पी से मल्टीप्लाई होगा तो आपको पता है पावर ऐड होती है मल्टीप्लाई में, पी क्यू, फिर पी स्क्वायर क्यू से होगा तो अलग अलग में पावर ऐड नहीं होती है, वेरिएबल चेंज है, तो आएगा प्लस पी स्क्वायर क्यू। इसी तरह क्यू स्क्वायर जब मल्टीप्लाई होगा तो पी क्यू स्क्वायर आएगा, पी पहले क्यों, क्योंकि अल्फाबेटिकल ऑर्डर होता है, और फिर क्यू स्क्वायर क्यू से होगा तो आएगा क्यू क्यू, ओके। और नीचे जो पी क्यूब है वो सिमिलरली ऐसे ही कॉपी हो जाएगा। आर स्क्वायर को जब आर से करेंगे तो आएगा आर क्यूब, इसी तरह आर स्क्वायर को जब आर एस से करेंगे तो आर स्क्वायर एस, इसी तरह S square S square R plus S cube, okay. यहाँ तक तो कोई हमें प्रॉब्लम नहीं हुआ है और हमारा क्वेश्चन हो गया। अब हम के मेथड अप्लाई करेंगे। के मेथड क्या था? पी की वैल्यू के क्यू रख देंगे और आर की वैल्यू के एस रख देंगे। चले कर रखें पी की वैल्यू, पी की वैल्यू के क्यू, जहां जहां पी है वहां मैं के क्यू रख रही हूँ। अच्छा क्यूब है ना इस पर, तो मैं क्यूब अप्लाई कर रही हूँ दोनों पर, मैं एक स्टेप मिस कर रही हूँ। फिर पी की वैल्यू है तो के स्क्वायर है तो दोनों पे स्क्वायर आ जाएगा, के स्क्वायर क्यू स्क्वायर, और इस पर क्यू एक अलग भी है तो आप चले अलग मेंशन कर दें, बाद में मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, या फिर ऐसा करें कि सही है। पी की वैल्यू क्या है आपके पास? अच्छा क्यू आपको मैंने कहा है कि ऐसे ही रखते हैं अभी ना, इसमें अप्लाई करते हैं क्यू, या ऐसे करें जमा कर दें, क्यू स्क्वायर है नहीं, क्यू ऐसे ही लिख रही हूँ मैं, नेक्स्ट स्टेप में करूँगी। अच्छा पी की वैल्यू क्या है, के क्यू, ओके, और ये क्यू स्क्वायर भी मैं ऐसे ही लिख रही हूँ, नेक्स्ट स्टेप में मैं ऐड कर दूंगी इसकी पावर को, ओके। अब यहाँ आर की क्या वैल्यू है, आर की वैल्यू है के, आर की वैल्यू है के क्यूब एस क्यूब, ओके। इसी तरह आर की वैल्यू है के स्क्वायर एस स्क्वायर और एस ऐसे ही रहेगा। इधर जो आर की वैल्यू है वो है एस स्क्वायर बाद में कर देते हैं, के और एस, ठीक है, आर की वैल्यू है ना, और plus S cube, okay, R cube. अब और सिंप्लीफाई करते हैं, और सिंप्लीफाई क्या होगा, ये तो के क्यूब और क्यू क्यूब ऐसे ही रहेगा, और ये हो जाएगा के स्क्वायर और क्यू क्यूब, इसी तरह ये हो जाएगा के और क्यू क्यूब, और ये भी हो जाएगा क्यू क्यूब, तो ये हो गया पी थ्री। अच्छा ये पी है ना, तो पी की वैल्यू क्या है, के क्यू, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर देते के क्यूब, मैं ये कट कर रही हूँ, मैं यहाँ अप्लाई कर रही हूँ के क्यूब और क्यू क्यूब, इसी तरह यहाँ भी यही आएगा के क्यूब और क्यू क्यूब, ओके। अब यहाँ पे भी आर की वैल्यू के एस है, तो मैं आर की वैल्यू के क्यूब और एस क्यूब अप्लाई कर लूँ, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करेंगे, के cube S cube plus power जमा होगी के square S cube plus के एस क्यूब और प्लस एस क्यूब, और यहाँ पर के क्यूब और एस क्यूब। अब जो भी कॉमन आ रहा है कॉमन ले लेंगे, इन सब में क्या कॉमन है, Q cube, Q cube common ले तो बचेगा आपके पास, क्यू क्यूब कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा आपके पास, के क्यूब, यहाँ पर के स्क्वायर, यहाँ पर के और यहाँ पर प्लस वन, ठीक है, और नीचे तो के क्यूब क्यू क्यूब ऐसे ही आएगा, ओके। फिर यहाँ पर इनमें क्या होगा, इसमें भी आप कॉमन ले लें एस क्यूब, तो बचा के cube plus के square plus के प्लस वन, ओके। और यहाँ पर क्या है, के क्यूब और एस क्यूब। आपको पता है एस क्यूब और एस क्यूब कैंसिल हो रहा है, क्यू क्यूब और क्यू क्यूब कैंसिल हो रहा है, तो आपके पास आ रहा है ये आंसर, यही आंसर बचा हुआ। यहाँ से यहाँ कैंसिल किया। अच्छा इन दोनों को आपस में कैंसिल नहीं कीजिएगा, क्योंकि आपको पता है एक साइड जो एल एच एस है और एक साइड जो है आर एच एस है, तो एल एच एस और आर एच एस का आंसर बिल्कुल सेम आ रहा है, एक बार लिख कर दिखा देंगे हम इसको। तो ये जो क्वेश्चन है मैंने एल एच एस और आर एच एस कंपेरिजन करके साथ सॉल्व किया, आप चाहे तो पूरी एल एच एस सॉल्व करें साइड और फिर आर एच एस सॉल्व करें, तो ये दोनों साइड का आंसर सेम आ गया, ये प्रूव हो गया क्वेश्चन। बस आपको करना ये है कि के मेथड अप्लाई करके जहां तक सिंप्लीफाई हो सकता है वहां तक सिंप्लीफाई करना है, ओके।
क्वेश्चन नंबर फोर करते हैं बहुत सिंपल तरीके से। अभी हम इसको डिटेल में नहीं लेके जाते हैं, बस जस्ट आपको पता है कि ये ratio है तो आपको इस फॉर्म में लिखकर दिखाना होगा, इस फॉर्म में इसको लिखकर दिखाना होगा। ओके, सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत जल्दी सॉल्व हो जाएगा। आप लोग भी साथ साथ बताते जाइए और इंशाल्लाह मंजिल आसान होती जाएगी। ओके, ये हो गया। अब क्या है, P की जगह वैल्यू और R की जगह वैल्यू। P की वैल्यू क्या है, अच्छा मैं साथ साथ करती हूँ, मैं बार बार बता रही हूँ कि आप लोग अलग भी कर सकते हैं, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड। अब P की वैल्यू क्या है, Q5 और K5, पावर फाइव है ना, इसलिए मैंने Q5 K5 अप्लाई कर दिया। R की वैल्यू क्या है, S5 और K5। इसी तरह Q5 तो ऐसे ही रहेगा क्योंकि इसकी तो वैल्यूज नहीं, और S5 भी ऐसे ही रहेगा। इस साइड पे P की वैल्यू क्या है, Q क्यूब और K क्यूब। ओके, R की वैल्यू क्या है, S क्यूब और K क्यूब। अच्छा ये दो दो वैल्यू डिफरेंट मैं ब्रैकेट में मेंशन कर रही हूँ इस तरह। इस तरह Q की वैल्यू क्या है, यहाँ पर Q की वैल्यू कुछ नहीं है, ये आपने ऐसे ही लिखना है। और S जो है आपने, ये क्यूब नहीं है, ये स्क्वायर है, ये स्क्वायर है। ओके, S स्क्वायर आपने ऐसे ही मेंशन कर देना है, ठीक है। अब इन दोनों में कॉमन क्या है, K5 कॉमन है, तो हमारे पास रिमेनिंग बचा Q5 प्लस S5। और यहाँ पर क्या कॉमन, यहाँ क्या कॉमन होगा, ये तो ऐसे ही उतरेगा, इसमें तो सब कॉमन ही कॉमन है। अच्छा, और यहाँ पर क्या है, मल्टीप्लाई करेंगे आप, कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, Q क्यूब तो सिंगल है, साथ में कुछ नहीं, पावर ऐड नहीं हो रही। K के पास थ्री पावर है, यहाँ K के पास दो पावर है, तो आप K5 कर दें और फिर S स्क्वायर लगा दें, ठीक है। K5 को ज़रा साइड में कर लेते तो अच्छा होता, लेकिन चलें कोई बात नहीं। आप समझे K5 साइड में, साइड में क्या ऐसे भी तो कट कर सकते हैं, मल्टीप्लाई में तो है, कट हो गया। और यहाँ पर ये वाली पूरी वैल्यू और ये वाली पूरी वैल्यू कैंसिल हो गई, आपको पता है मल्टीप्लाई में कैंसिलेशन हो जाती है। तो यहाँ पर बचा आपके पास K5 और यहाँ भी बचा आपके पास K5, तो ये L H S R H S बराबर आ गई आपकी, क्वेश्चन हो गया सॉल्व। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ज़रा जल्दी करेंगे ताकि वीडियो लॉन्ग ना हो और आप लोग भी बहुत आसानी से समझ सकें। फिर भी कोई बात ऐसा लगे जो समझ में ना आई हो तो आप लोग मुझसे पूछ लीजिएगा कमेंट सेक्शन में, मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगी। फ्रेंड्स ये तो पहले की तरह हमने कॉपी कर लिया है और ये क्वेश्चन नंबर फाइव है, इसको सिंप्लीफाई करना स्टार्ट करना है। क्वेश्चन नंबर फाइव जो है ना, क्वेश्चन नंबर थ्री की तरह थोड़ा, लेकिन उससे बहुत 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 सिंपल। कैसे करना है आपको, P माइनस क्यू और P ऐसे ही रहेगा। ये ना डिवीजन का साइन है तो मैं डायरेक्टली डिवीजन का साइन इस तरह बना रही हूँ, फ्रैक्शन में लिखने के बजाय। आप चाहे तो लिख दीजिएगा फ्रैक्शन में और फिर डिवीजन का साइन बना दीजिएगा, सही। अच्छा डिपेंड करता है आप किस तरह क्वेश्चन सॉल्व करते हैं।
दोनों तरह की बातें जो हैं वो सही कंसिडर की जाती हैं। अब ये मैंने जस्ट कॉपी किया है अभी, ठीक है, कॉपी हो गया। आपको पता है मल्टीप्लाई का साइन होगा चेंज, नहीं सॉरी डिवाइड का साइन होगा चेंज, मल्टीप्लाई में आएगा। तो आप लोग क्या करेंगे, डिवाइड के साइन को मल्टीप्लाई लिखेंगे, बाकी इस साइड की वैल्यू पे कोई फर्क नहीं पड़ता, और ये हो जाएगी रेसिप्रोकल, ये हो गई रेसिप्रोकल। अब क्या करेंगे, यहाँ भी ऐसे ही करेंगे। मैं दोनों साइड एक साथ सॉल्व करती हूँ, मुझे ज़रा ईजी लगता है, फीजिबल लगता है, आपको जो ईजी लगे आप वो कर सकते हैं। अच्छा, आप क्या करेंगे, P minus Q, P plus Q, उसमें हो रहा है फॉर्मूला एप्लीकेशन, तो आप लोग कर दें फॉर्मूला एप्लीकेशन। कौन सा formula, as we know that A square minus B square is equal to A plus B A minus B, ठीक है। अच्छा, क्या करेंगे, स्क्वायर लगा देंगे और माइनस और Q square, A minus B A plus B is equal to A square minus B square, और ये जो है पी क्यू ऐसे ही मल्टीप्लाई होके आ जाएगा। इसी तरह यहाँ भी करेंगे R square minus S square और ये आर एस या एस आर जो भी आप बोलें ये ऐसे ही आ जाएगा। ओके, अब आप लोग वैल्यू पुट कर दें। क्या वैल्यू पुट करनी थी भाई आप लोग को, पी की जगह करें क्यू के और आर की जगह करें एस के। तो पी की जगह हम क्यू के कर रहे हैं तो हो जाएगा क्यू स्क्वायर और के स्क्वायर, और ये क्यू स्क्वायर ऐसे ही रहेगा, और यहाँ पे पी की जगह क्यू के करेंगे तो हो जाएगा क्यू स्क्वायर और के, क्योंकि एक क्यू पहले से था, एक क्यू आया, क्यू से क्यू मल्टीप्लाई हुआ, क्यू स्क्वायर। इसी तरह यहाँ भी ऐसे ही हम करेंगे, आर की जगह वैल्यू पुट करनी, हाँ तो एस तो पहले से था ना, तो एस स्क्वायर की आएगा। ओके, यहाँ तक हो गया क्वेश्चन आपका। अब हम क्या करेंगे, मैं बाकी रिमेनिंग क्वेश्चन ऐसे के सामने कर रही हूँ, आपको समझने में आसानी होगी। इन दोनों में कॉमन क्या है, क्यू स्क्वायर, क्यू स्क्वायर ले लिया कॉमन, बचा के स्क्वायर माइनस वन, और ये तो क्यू स्क्वायर वैसे ही आ जाएगा और के भी वैसे, क्यू स्क्वायर से क्यू स्क्वायर कैंसिल। अरे बाद में करना चाहिए था, चलो बाद में करो, पहले बात एक ही है। अच्छा, मैंने यहाँ ना आर की वैल्यू एस स्क्वायर के नहीं रखी, यहाँ भी एस स्क्वायर और के स्क्वायर वैल्यू है तो एस स्क्वायर कॉमन आएगा। क्या कॉमन आएगा, एस स्क्वायर, तो हो जाएगा के स्क्वायर माइनस वन। ओके, और यहाँ पे एस स्क्वायर के तो है ही, तो ये एस स्क्वायर और एस स्क्वायर कैंसिल, तो ये साइड और ये साइड बिल्कुल एग्जैक्टली अलाइक आ गई है, जैसा कि हमें रिक्वायर्ड था क्वेश्चन में। क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए तमाम क्वेश्चन में सेम साइड लानी होती है हमने, तो ये हो गया L H S R H S proof. मैं डायरेक्टली लिख रही हूँ proof. Okay, question number 5 ये बहुत सिंपल तरीके से हमारा सॉल्व हो गया, सीधा है ना, हाँ ज़्यादा बेटर होती है।
हमने Exercise 18.6 की क्वेश्चन नंबर 1 के तमाम पार्ट्स जो है वो कवर कर लिए हैं। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।